Hello everyone, welcome back to Larisa Realtech. मैं हूं निर्देश मान और आज जो है हमारा टॉपिक बहुत ही खास है। टाइटल डिस्क्रिप्शन आपने देख लिया होगा। आज मैं आपको वो प्रोजेक्ट बताने वाला हूं जो कि फिलहाल Edraw TCP Haryana के साइट के ऊपर लाइव है। और दूसरी चीज, ये जो प्रोजेक्ट है ये किनको परचेज करने चाहिए या फिर नहीं करने चाहिए, तो उसकी भी मैं जो क्लियरिटी है वो आपको इसके अंदर जो है दे दूंगा, जिससे आपको जो है कंफ्यूजन दूर हो जाए। रीजन क्या है, क्योंकि देखिए मेरे पास कॉल और मैसेजेस आते हैं कि सर टीसीपी में ना ये प्रोजेक्ट लाइव हो रखे हैं, मैं लूँ या नहीं लूँ। फिर कुछ लोगों का ये है कि यार इसमें तो कम भरेंगे तो क्या मैं इसमें ले लूँ। तो इसीलिए इस वीडियो को जो है शॉर्ट से शॉर्ट में और ये चीज़ जो है सॉर्ट आउट करने की कोशिश करूंगा, बताने की कोशिश करूंगा, ताकि आपके जो डाउट्स हैं वो सारे क्लियर हो जाए और साथ में थोड़े प्रोजेक्ट के बारे में भी बता दूंगा। तो हमारे जो टीसीपी साइट है वो वहाँ पे दो प्रोजेक्ट अभी लाइव हैं, एक सोहना का और एक Gurgaon का जो प्रोजेक्ट है। वैसे एक और प्रोजेक्ट भी है बट वो हमारे काम का नहीं है, वो अदर स्टेट का है। तो फिलहाल हम सोहना और Gurgaon वाला जो है उसके ऊपर डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए सोहना के अंदर सेक्टर पाँच के अंदर एमवे नेथेंस के जो टावर्स थे, जिसका सेकंड रो के लिए जो है ये ओपन हुई है, उसके अंदर 146 के अप्रोक्स जो है यूनिट अभी फिलहाल आई है। वन बी एच के और टू बी एच के की उसमें यूनिटें हैं और चार तारीख को वो जो प्रोजेक्ट है वो बंद हो जाएगा, मतलब पेमेंट जो है चार तारीख को बंद हो जाएगी। अब ये वाला प्रोजेक्ट आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, पहले हम उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं, फिर हम दूसरे प्रोजेक्ट पे चलते हैं। तो गाइज देखिए बात ऐसी है, ये वाला जो प्रोजेक्ट है ये फर्स्ट ड्रॉ के अंदर आया था तो किसी ने, वही बात है, उतने कोई लोगों ने अप्लाई नहीं किया था। अभी सेकंड के अंदर आया है तो अब कुछ लोग जो है वो अप्लाई कर रहे हैं, कुछ नहीं कर रहे हैं। अभी जो है मार्केट में लोग वो आपको वो पिच भी कर रहे होंगे, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, और सेल्स टीम जो है वो पिच करती है। रीज़न क्या है, अभी उसके अंदर जो डेवलपर एंड्स है वो मेहनताना देना स्टार्ट कर दिया है। लेकिन अब इसमें आपके पॉइंट ऑफ व्यू से सोचते हैं, आपके लिए कितना बेनिफिशियल है या फिर आपके लिए इम्पोर्टेंट है या नहीं है, ये काम का है या नहीं है। तो देखिए जिनको वन बी एच के देखना था, जिनका बजट नहीं है, वन बी एच के ही अफोर्ड कर सकते हैं, तो उनको इसके अंदर जाना चाहिए, क्योंकि वन बी एच के की यूनिट्स जो हैं वो अच्छी खासी हैं और कोई मतलब इतने ज़्यादा फॉर्म्स नहीं आएंगे तो निकलने के चांसेस बहुत ज़्यादा हाई है। तो जिनको वन बी एच के चाहिए उनको इसके अंदर जाना चाहिए। दूसरा, जिनको सोहना की लोकेशन चलती है उनको इस प्रोजेक्ट के अंदर जाना चाहिए। तीसरा, जो लाइक ये देख रहे हैं कि यार एक छोटी सी इन्वेस्टमेंट डाल दें, आज नहीं तो कल रिटर्न दे ही देगी, उस टाइप वाले लोग हैं वो भी चाहे तो जा सकते हैं। क्योंकि यार देखिए इस मतलब वन बी एच के वाली जो चीज़ें हैं वो Gurgaon के अंदर तो कहीं कभी आपको देखने नहीं मिलेंगे, और सोहना के अंदर भी आपको ऑलमोस्ट थ्री बी एच के ही देखने को मिलेगा। फ्यूचर के अंदर जो अपकमिंग आ रहे हैं उसमें भी ऑलमोस्ट थ्री बी एच के ही हैं सभी में। तो टू बी एच के वाले भी जो है वो धीरे धीरे चीज़ें खत्म होती जा रही हैं। तो इसीलिए अगर आप वन बी एच के और टू बी एच के प्रेफरेंस करते हो और लाइक यार आपका निकल नहीं रहा है, आप बहुत बार ट्राई कर चुके हो, निकल नहीं रहा है और चाहते हो कि यार एक मकान बन जाए, एक प्रोडक्ट बन जाए कैसे भी करके, अगर उस कंडीशन के अंदर अगर आप आते हो तो you should go this product, because इसके अंदर जो है आपका निकलने के चांसेस बहुत ज़्यादा हाई हैं। ना तो कोई वही बात है आपको वो करना पड़ेगा, पाँच पाँच फॉर्म भी नहीं लगाने, एक दो फॉर्म लगाओगे तो आपका निकल आ निकल जाएगा आराम से। क्योंकि अभी देखिए मार्केट काम कर रहा है, ऑफिस से बात है तो लोग जो है वो एक एक दो दो फॉर्म भी अप्लाई करवाएंगे तो 146 के समथिंग यूनिट है तो ऑलमोस्ट जो है वो फिलअप हो जाएंगे। तो इसीलिए एक दो फॉर्म लगाओगे तो आराम से इसमें निकल आएगा। तो ये है, अगर आपका नहीं निकल रहा है और आप वन बी एच के का बजट है तो आपको इसमें ज़रूर जाना चाहिए। रीज़न क्या है, और कहीं कोई चीज़ नहीं मिलती है इस बजट में भी और ये वाली चीज़ भी, तो इसीलिए आपको जाना चाहिए। बाकी फर्दर मैं आपको यही कहूँगा, बाकी और डिटेल से ब्रीफ में समझना चाह रहे हो तो नंबर आपकी स्क्रीन पे बार बार आ रहे हैं, वहाँ पे कॉल करके समझ लेना। आप अपनी रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग जो है अपनी चीज़ों को एनालाइज करो और उसके बाद जो है परचेज करना है या नहीं करना है वो डिसाइड करो। क्योंकि बाद में जो है लोग आते हैं और कहते हैं कि यार मैंने ले लिया, मुझे नहीं चाहिए था, मेरे को अब समझ नहीं आ रहा है, तो उस टाइम पे जो है डिडक्शन होती है पच्चीस हज़ार रुपये plus one percent of flat cost, इस हिसाब से डिडक्शन होती है। तो जब आप वन परसेंट मतलब पाँच परसेंट अमाउंट पे करते हो वन बी एच के के लिए, तो वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट जो अमाउंट है वो डिडक्ट हो जाती है जब आप अगर सरेंडर करते हो। तो इसीलिए मैं आपको यही कहूँगा कि चीज़ों को समझो, जानो और वही बात है अपनी रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से कॉल करके पता कर लो। अगर वो आपके मतलब रिक्वायरमेंट में फिट होता है तो you should go with that product, और अगर नहीं होता है तो आपको वो लीव कर देना चाहिए। अब आते हैं हम हमारे दूसरे प्रोडक्ट पे जो कि Gurgaon के अंदर है और द्वारका एक्सप्रेसवे पे है, जो कि वही बात है Gurgaon की सबसे बड़ी ट्रेंडिंग बेल्ट है, तो वो वाली चीज़ है। तो अब वहाँ पे आई है सिर्फ चार यूनिटें और टू बी एच के के अंदर जो है वो यूनिटें आई हैं। प्रोजेक्ट का नाम सिग्नेचर ग्लोबल मिलेनिया फोर है, तो उसके अंदर जो है ये यूनिटें आई हैं, चार यूनिट्स हैं और इसके अंदर जो है इसकी जो लास्ट डेट है वो नौ तारीख है। तो अब इसके अंदर देखिए <laughs> थोड़ा सा एक तो यूनिट जो है चार ही हैं, तो ऑफिस से बात है नहीं आएंगी। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे ये, क्योंकि मेरे पास देखिए कॉल आ चुके हैं और मैसेजेस भी आ चुके हैं कि यार कोई भरेगा नहीं, और लिटरली कह रहा हूँ रिलेट भी करेंगे, जिन्होंने मुझे ये चीज़ बोली है वो सब लोग रिलेट करेंगे और शायद वो कमेंट भी कर दे। उनका यही कहना है कि यार को ये चार यूनिट है, कोई देख के बोलेगा कि कोई नहीं भरेगा तो मैं भर लेता हूँ, तो वो वाली चीज़। तो सब लोग यही बात कह रहे हैं कि कोई नहीं भरेगा तो मैं भर लेता हूँ। तो यही चीज़ करते करते दो सौ पाँच सौ फॉर्म आराम से आ जाएंगे। रीज़न क्या है भाई, बिल्डर भी अच्छा है, लोकेशन जो है वो भी द्वारका एक्सप्रेसवे की है, तो रिटर्न देना ही है, प्रोडक्ट ऑलमोस्ट अंडर कंस्ट्रक्शन है, तो वो भी चैलेंज नहीं है कि भाई बहुत ज़्यादा टाइम बचा है, तो वो वाला सीन सिनेरियो भी नहीं है। तो इसीलिए लोग जो है उसकी तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट हो रहे हैं और फॉर्म फिलअप कर रहे हैं, एक्चुअली खुद से फॉर्म फिलअप कर रहे हैं। और आप खुद देखोगे दो सौ ढाई सौ फॉर्म आराम से आ जाएंगे। तो अगर आपको अगेन अपना पैसा जो है वो नहीं फंसा के रखना है तो, तो आप उस प्रोडक्ट को लीव कर दो। और ये है कि हाँ मैं अगर कोई और प्रोडक्ट आएगा तो मैं उसमें अप्लाई कर सकता हूँ, कि भाई मैं इस प्रोडक्ट को साथ साथ चलने देता हूँ और उसमें मैं अप्लाई कर सकता हूँ, तो उस केस में आप जो है उसमें अप्लाई करो। नहीं तो अगर आपके पास एक ही फॉर्म की अमाउंट है तो आप जो है उसके अंदर मत अप्लाई करो, नहीं मिलेगा। ऑलमोस्ट तीन महीने के लिए आपकी जो अमाउंट है वो स्टक हो जाएगी और फिर आपको जो है जब कोई नया प्रोडक्ट आएगा दो तीन महीने में, उसमें फिर आप अप्लाई नहीं कर पाओगे। तो ये मेरी उसके लिए सजेशन है। तो अगर आपके पास अमाउंट है तो यू शुड अप्लाई, और नहीं है तो फिर उसको लीव कर दो, क्योंकि रीज़न क्या है, चार यूनिट है, निकलने के चांसेस zero point zero zero one percent है। बहुत सारे अप्लाई करेंगे, दस पंद्रह लोगों पे एक अपार्टमेंट है, दस पंद्रह भी नहीं पचास लोगों पे एक अपार्टमेंट मिलेगा। तो इसीलिए कह रहा हूँ चांसेस लो है, तो रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हो अगर आपके पास पाँच परसेंट अमाउंट जो है एक्स्ट्रा है कि भाई तीन महीने मेरी रुक भी जाती, स्टक भी हो जाती, तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं दूसरा अप्लाई कर सकता हूँ। तो ये वाली चीज़ है। तो गाइज ये थी इन दोनों प्रोडक्टों की क्लैरिटी। आई होप आपको समझ आ गया होगा कि आपको प्रोडक्ट में कौन से में जाना चाहिए या फिर नहीं जाना चाहिए, लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, दोनों चीज़ें बता दी हैं और कोशिश की है कि कम से कम टाइम में जो है बताऊं, मतलब आपको शेयर कर दूं। और दूसरी चीज़ अगर रिपीट हुई है चीज़ें तो प्लीज़ उसको एडजस्ट कर लेना। आ, बाकी इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगी तो please like this video, share this video with your family members, friends, जो भी इन प्रोडक्ट्स में अप्लाई करने की सोच रहे हैं तो उनके साथ शेयर ज़रूर करना। और इसके अलावा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई नई इन्फॉर्मेशन के साथ या फिर किसी नए प्रोजेक्ट के साथ या फिर किसी प्रोजेक्ट की कंस्ट्रक्शन अपडेट के साथ। और तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और हाँ, अब तक मैंने WhatsApp community की नहीं बताई थी, तो WhatsApp community अभी तक ज्वाइन नहीं की है तो ज्वाइन कर लो, वहाँ पे फ्रीक्वेंटली अपडेट्स हम डालते रहते हैं, कोई भी चीज़ आती है तो।